दो साल पहले निखिल नंदा ने अपनी पिता को खो दिया और दो साल बाद निखिल नंदा के सिर से मा का चल भी उठ चुका है दो साल बाद निखिल नंदा की मा रितु नंदा का निधन हो गया और इस निधन के बाद निखिल पूरी तरह से तूट चुके हैं निखिल नंदा ने बीते कल सोशल मीटिया पर एक पोस्ट किया और इस पोस्ट के जरीए उन्होंने बताया कि यकीन कर पाना उनके लिए मुश्किल हो रहा है कि अब उनकी माँ वापस कभी नहीं आएगी इस मुश्किल की घड़ी में निखिल को एक पल के लिए भी अभी शेक बच्चन ने अकेला नहीं छोड़ा अभी शेक बच्चन निखिल के साथ अंतिम संस्कार के दौरान भी नजर आए और अस्ति विसर्जन के दौरान भी अभी शेक इस बात को समच चुके हैं कि निखिल काफी ज्यादा अकेला महसूस कर रही हैं निखिल काफी ज्यादा तूट चुके हैं और ऐसी मुश्किल घड़ी में निखिल नंदा को सहारा मिल रहा है किसी और का नहीं बलकि ससुर समान पिता अमिताब बच्चन का, जी हैं, अमिताब बच्चन दो साल पहले भी निकिल का सहारा बने थे, उन्होंने निकिल को आश्वासन दिया था कि जब भी उन्हें पिता की जरूरत होगी, वो जरूर निकिल के साथ खड़े रहेंगे और यहां भी अमिताब बच्चन निखिल को सहारा देते हुए नजर आ रहे हैं बता दे आपको निखिल और बिगबी का रिष्टा ससुर और दामात का नहीं बलकि पिता और बेटे जैसा रहा है हमीशा से इस वक्त निखिल को अपनों के सहारे की जरूरत है और एक तस्वीर आप इस वक्त हमारी रि ट्वीट देख रहे हैं ये ट्वीट बिगबी ने उस वक्त किया था जब पिता के निधन के बाद निखिल को एसकॉर्ट लिमिटेट ग्रूप का चेर्मेन और मैजिन मैनेचिंग डिरेक्टर बनाया गया था फिलहाल ये रिष्टों के खूपसूरती है जो इन तस्वीरो के जरिये सामने आ रही है नेक्स्ट नाइन निउस से मेघा की रिपोट